Hello everyone, welcome to GS Tank. GS Tank में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जहां पे हम डिस्कस कर रहे हैं इंटायर Indian Polity, यानी संपूर्ण भारतीय राज व्यवस्था बोले या फिर संपूर्ण भारत की राज व्यवस्था पे। जहां पे कल हमने कंप्लीट किया था बजट, यानी बोले तो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, वित्तीय वार्षिक विवरण को कल हमने कंप्लीट किया था, जहां पे हमने देखा था आर्टिकल 112, 113 यानी एस्टिमेट और 114 यानी अप्रोक्सीमेशन बिल। ठीक है, तो यहां तक कल हमने कंप्लीट कर लिया था। और अगर आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो जाकर उस वीडियो को आप देख सकते हैं, प्लेलिस्ट मैंने क्रिएट कर दिया है। तो उसके आगे आज हम लोग बात करेंगे जो कि हमारा one of the most important topic है, जो कि है Financial Bill, यानी कि वित्त विधेयक जो है वो हमारा काफी महत्वपूर्ण टॉपिक है और उसको आज हम देखेंगे। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। Financial Bill यानी कि वित्त विधेयक, वित्त विधेयक। और यहीं पे अगर बात करें कि इसकी चर्चा कौन से अनुच्छेद में है, कौन से आर्टिकल में है, तो ये बिलोंग करता है article 117 से, article 117। ठीक है, और पार्ट 5 तो हमारा है ही। ठीक है, तो ये बिलोंग करता है article 117 से, जो कि भाग 5 में है। ठीक है, अब इसके थोड़ा परिभाषा पे आते हैं, डिफिनीशन पे आते हैं। तो ऐसा विधेयक जिसका संबंध वित्तीय मामलों से होता है वह विधेयक वित्त विधेयक कहलाता है। मतलब एक ऐसा विधेयक यानी कोई ऐसा बिल जो कि फाइनेंशियल मैटर्स यानी फाइनेंशियल केसेस से बिलोंग करता है, वित्तीय मामलों से बिलोंग करता है, उसको बोलते हैं हम लोग वित्त विधेयक यानी कि Financial Bill. क्लियर है। अगला पॉइंट है कि जो वित्त विधेयक है वो कॉम्बिनेशन है किसका किसका, साधारण विधेयक और धन विधेयक का। साधारण विधेयक कहे तो ऑर्डिनरी बिल और धन विधेयक मनी बिल, और ये हो जाएगा Financial Bill. मतलब अगर इसको इंग्लिश में बोले तो financial bill is the combination of ordinary bill and money bill. ठीक है, क्लियर है। अब ये ऑर्डिनरी पार्ट भी इसमें आता है, यानी ऑर्डिनरी बिल भी आता है और उसमें मनी बिल भी आता है। अब ये कैसे कैसे है, इसको जब हम आगे पढ़ेंगे, इसके अलग-अलग टाइप्स में पढ़ेंगे, तो उसमें हम लोगों को ऑटोमेटिक ये क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो इसको हम लोग पढ़ने वाले हैं दो टाइप में, दो टाइप बोले या फिर दो अलग अलग इसको आप कैटेगरी भी बोल सकते हैं, जिसमें पहला है एफ बी वन मतलब Financial Bill 1 और Financial Bill 2, ठीक है। तो Financial Bill 1 में जो पहला पॉइंट कहता है कि इसकी चर्चा अनुच्छेद 117(1 में है, मतलब जो Financial Bill 1 है उसका जो डिस्कशन है, उसका जो चर्चा है वो किसमें है, article 117 के 1 में है, ठीक है। अगला पॉइंट कहता है कि इसे राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति पर लाया जाता है। कहने का मतलब है जस्ट ये मनी बिल टाइप है, ठीक है। मनी बिल के केस में क्या था कि मनी बिल को अगर लाना है तो उसके लिए राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति होनी चाहिए, पहले से उनसे परमिशन लेना पड़ता है लाने के लिए मनी बिल को, ठीक है। तो इसके केस में भी यही है, जो पहला पार्ट इसका है उसमें क्या है कि राष्ट्रपति के परमिशन से ही इसको लाया जाता है, ठीक है। और अगला है कि इसे लोकसभा में ही पेश किया जा सकता है। फिर ये वही हो गया मनी बिल टाइप ही, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं ना मनी बिल ऑर्डिनरी बिल का कॉम्बिनेशन, उसमें जो मनी बिल का पार्ट है वो 1 में है, यानी कि Financial Bill 1 में है, जो कि इसमें यह भी पॉइंट है कि इसे लोकसभा में ही पेश किया जा सकता है। मतलब हमने जब मनी बिल पढ़ा था तो उसमें मैंने आपको ये बताया था कि जब मनी बिल जब पेश होगा तो वो पहले लोकसभा में ही आएगा, वो पहले राज्यसभा में नहीं आ सकता है, ठीक है। तो ठीक उसी तरह जो Financial Bill जो फर्स्ट है उसको पहले लोकसभा में ही लाया जाता है। क्लियर है पॉइंट? अब बात करते हैं 2 की, यानी कि Financial Bill 2। और इसमें अगर बात करें कि इसका चर्चा कहाँ है, तो इसका चर्चा है article 117 के 3 में। आप कंफ्यूज मत होइएगा, ऐसा नहीं है कि ये Financial Bill 1 है तो ये 1 में आ गया तो ये 2 है तो ये 2 में आ जाएगा, ऐसा नहीं होता है। ये जो 2 है वो आता है article 117 के थर्ड में, 3 में, ठीक है। तो दूसरा पॉइंट है कि इसे भी राष्ट्रपति के पूर्व अनुमति पे ही लाया जाता है। जैसे Financial Bill 1 को लाया जाता है राष्ट्रपति के पूर्व अनु-, अनुमति पे, ठीक उसी तरह Financial Bill 2 को भी राष्ट्रपति के प्री परमिशन से लाया जाता है। क्लियर है? अब इसमें बेसिक डिफरेंस क्या है कि इसे किसी भी सदन में लाया जा सकता है। तो ये किसका पार्ट हो गया, ये ऑर्डिनरी बिल जैसा हो गया, हो गया ना। ऑर्डिनरी बिल के केस में क्या था कि वो आइदर हाउस में प्रेजेंट किया जा सकता है, वो किसी भी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है। तो ठीक वैसे ही जो Financial Bill सेकेंड है, Financial Bill 2 है, उसको भी किसी भी सदन में लाया जा सकता है। लेकिन 1 के केस में क्या था, ये जब आएगा तो ये लोकसभा में ही आएगा, ठीक है। और इसमें यह कहा गया है कि संचित निधि से खर्च का प्रावधान, मतलब जो कंसोलिडेटेड फंड है इंडिया में, ठीक है, संचित निधि मतलब कंसोलिडेटेड फंड, कंसोलिडेटेड फंड। और इसका चर्चा किसमें है? तो आर्टिकल 266 में इसका चर्चा है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया का। तो जो भारत सरकार का जो संचित निधि है उसमें का जो खर्चा होता है उसी से खर्चा होता है, तो उसके जो खर्चा होता है उसका प्रावधान किसमें है? Financial bill 2 में है। तो अब आपको समझ आ गया होगा कि ये दोनों का कॉम्बिनेशन ही वित्त विधेयक होता है। ये समझ आ गया, ये ऑर्डिनरी पार्ट का जैसा इसका मामला है और इसका मामला मनी बिल पार्ट का है। समझ में आ गया, क्लियर है पॉइंट? ठीक है। अब इसमें एक नोट वाला पॉइंट है कि सभी धन विधेयक वित्त विधेयक हो सकता है, लेकिन सभी वित्त विधेयक धन विधेयक नहीं हो सकता है। अभी आपको अगर बेसिक डिफरेंस यहाँ पे आप देखे होंगे तो इसमें खर्च की बात हो रही है, खर्च बोले या व्यय बोले, तो इसमें Financial Bill में खर्च की बात हो रही है। तो अगर आप इसको ध्यान से देखें तो सभी धन विधेयक वित्त विधेयक हो सकता है। मतलब अगर आपको मनी बिल याद आ रहा होगा तो मनी बिल के केस में क्या था कि जो भी धन से रिलेटेड जो विधेयक है, ठीक है, मतलब मनी से रिलेटेड जो बिल है उसमें सिर्फ इनकम की बात हो रही है, उसमें कहीं एक्सपेंडिचर की बात नहीं हो रही है, उसमें सिर्फ और सिर्फ धन की बात हो रही है, सिर्फ और सिर्फ धन, बस पैसा, ठीक है। तो और वित्त विधेयक में क्या है कि उसमें खर्च की भी बात हो रही है, के थ्रू खर्च भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन सभी वित्त विधेयक धन विधेयक नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि धन विधेयक के केस में मैंने अभी बताया कि सिर्फ इनकम वाला पार्ट है उसमें, लेकिन जो वित्त विधेयक है उसमें एक्सपेंडिचर वाला भी पार्ट है, उसमें दोनों मिक्स होता है। अगर इसको आप वेन डायग्राम टाइप समझें, अगर आप रीजनिंग पढ़ते होंगे उसमें आपने साइलो पढ़ा होगा, तो वेन डायग्राम कुछ ऐसे हो सकता है, ये है मनी बिल और ये हो जाएगा आपका Financial Bill, ठीक है। मतलब सभी मनी बिल जो है वो Financial Bill हो सकता है, लेकिन सभी Financial bill money bill नहीं हो सकता है। समझ में आ गया क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि इसमें खर्च की भी बात है, लेकिन इसमें खर्च की कोई बात नहीं है, ठीक है, क्लियर है पॉइंट। तो आप इसको एक बार नोट डाउन या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Financial Bill में एक पॉइंट था जो बच गया था क्योंकि वो जगह नहीं था लिखने के लिए, ठीक है। तो वो पॉइंट है कि वित्त विधेयक को राज्यसभा अस्वीकार कर सकती है। मतलब जो Financial Bill है उसको राज्यसभा जो है सो अस्वीकार कर सकती है, अस्वीकृत उस पर कर सकती है। तो उसके बाद क्या होगा, जैसे लोकसभा से पास हो गया, राज्यसभा के पास आ गया, अब क्या होगा, वो अस्वीकृत कर देगी तो संयुक्त अधिवेशन ज्वाइंट सिटिंग बैठेगा। तो आगे तो आपको पता ही है कि क्या क्या होगा। तो इसके लिए संयुक्त अधिवेशन इस केस में आ जाएगा। ठीक है, क्लियर है। तो यहां तक था आपका Financial Bill यानी वित्त विधेयक। इसके बाद चर्चा करेंगे कुछ और आर्टिकल्स पे जो कि हमारा रह गया है। ठीक है, तो आइए देखते हैं उसको। अगला है article 116 जो कि है वोट ऑन अकाउंट। अगर आपको याद होगा तो कल के डिस्कशन में हमने देखा था इंटरिम बजट और वोट ऑन अकाउंट के बीच का डिफरेंस। ठीक है, जिसमें मैंने आपको वोट ऑन अकाउंट बोले या फिर इसको लेखानुदान बोले, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि ये जो है सो चुनावी वर्ष में लाया जाता है। ठीक है, और ये कुछ महीनों के लिए होता है। तो वो तो बेसिक डिफरेंस वगैरह था, लेकिन आज उसको देखेंगे थोड़ा डिटेल्स में कि ये होता क्या है। ठीक है, तो ये जो है सो विनियोग विधेयक को पारित कराने में सरकार को काफी समय लग जाता है, इसीलिए सरकार जल्द काम शुरू करने के लिए लेखानुदान के माध्यम से कुछ अग्रिम राशि निकाल लेती है। अब जो है सो विनियोग विधेयक का जरूरत नहीं पड़ता है। ठीक है, अगर लेखानुदान से पैसा अगर निकालना है तो उसके लिए अप्रोक्सीमेशन बिल का जरूरत नहीं पड़ता है। तो इसके लिए सरकार क्या करती है कि अगर उसको पैसे का जरूरत है तो अगर वो इसके माध्यम से पैसा निकालेगी विनियोग विधेयक के माध्यम से, तो उसको काफी समय लग जाएगा, क्योंकि वो जब तक पारित नहीं होगा तब तक एक रुपया नहीं मिलने वाला है। तो उसके लिए क्या है शॉर्टकट, लेखानुदान, वोट ऑन अकाउंट। तो उसी के लिए मतलब जल्द काम समाप्त करने के नाम पे, नाम पे बोले या फिर जल्द काम सही में अगर उसको शुरू करना है तो उसके लिए क्या करेगी वो, लेखानुदान के माध्यम से पैसे निकालेगी। ठीक है, और इसी के कारण इसको अग्रिम अनुदान कहा जाता है। मतलब इसमें तो विनियोग, विनियोग विधेयक तो इसके लिए चाहिए नहीं, डायरेक्ट पैसा आपको मिल जाएगा पारित करते ही। तो अग्रिम अनुदान करने का क्या मतलब है, एडवांस्ड ग्रांट, एडवांस ग्रांट बोले या फिर एडवांस पेमेंट बोले। ठीक है, किसको बोला जाता है, लेखानुदान को। क्लियर है। अब इसका कुछ थोड़ा डिफिनीशन इसका देख लेते हैं कि जब किसी वजह से बजट समय पर पारित नहीं हो पाता है तो बजट के कुछ हिस्से को खर्च करने की अनुमति जिस प्रस्ताव के द्वारा दिया जाता है उसे लेखानुदान कहते हैं। तो इसमें यह कहा गया है कि कभी-कभी ऐसा केस आता है, कोई ऐसा इमरजेंसी ही आ गया कि बजट जो है सो समय पर पारित नहीं हो पाता है। ठीक है, और जब बजट समय पर पारित नहीं होता है तो उसको ऐसा तो है कि पैसा का जरूरत पड़ सकता है कि हाँ हमको पहले काम थोड़ा करना है, जल्दी काम करना है, जल्दी काम शुरू करना है। जैसे मान लीजिए कि रोड वोड का काम चल रहा है, ठीक है, तो वो काम में बाकी लोगों को तकलीफ हो रही है, तो सरकार चाहेगा कि इसको हम जल्दी करें, लेकिन वो जो है सो बजट समय पर तो पारित हो नहीं पाया, तो उस केस में वो लेखानुदान के थ्रू पैसा निकालेगी ना, तो इसी के इसी के लिए यूज किया जाता है किसका, वोट ऑन अकाउंट का। ठीक है, क्लियर है पॉइंट। अगला पॉइंट है, जो भी बोल रहा है वही आ गया कि किसी किसी मामले में लेखानुदान तो पारित हो जाता है लेकिन विनियोग विधेयक पारित नहीं हो पाता है, जिसके कारण काम अधूरा रह जाता है। अब आप सुनते होंगे कि यहाँ पे काम अटक गया, क्यों? जा पैसा तो आया नहीं किया, तो पैसा जो है सो वो पास ही नहीं हुआ बिल उसका, तो पैसा आएगा कैसे? तो यही होता है कि विनियोग विनियोग विधेयक पारित नहीं हो पाता है, जिसके कारण पैसा तो पूरा आएगा नहीं। अब लेखानुदान क्या है, वो तो थोड़ा सा पैसा निकलेगा, पूरा तो कंप्लीट अकाउंट कंप्लीट तो नहीं निकलेगा ना, बहुत पैसा तो नहीं निकलेगा उससे, वो तो थोड़ा सा हिस्सा, थोड़ा सा काम कराना है उसके लिए। लेकिन अगर ज्यादा लेवल पे काम कराना है, ज्यादा पैसा का जरूरत है, तो अब तो विनियोग विधेयक को पारित कराना ही पड़ेगा। लेकिन कभी कभी केस में क्या होता है कि ये पारित ही नहीं होता है। अब पारित जब तक होगा नहीं तब तक पैसा मिलेगा नहीं, समझे? तो ये पूरा मामला है किसका, वोट ऑन अकाउंट का। और इसका डिटेल्स चर्चा विनियोग विधेयक का हमने कल कर ही लिया है article 114 में, अप्रोक्सीमेशन बिल में। तो I hope कि वो आपको क्लियर हो गया हो। ठीक है, तो यहां तक था आपका वोट ऑन अकाउंट की बात। अब article 116 हो गया, article 117 आपका Financial Bill है, और article 118 वो रिलेट करता है पार्लियामेंट्री कमिटीज से, यानी कि जो संसदीय समिति है उससे रिलेट करता है। तो उसका एक सेपरेट वीडियो कल बनाएंगे, ठीक, वो सेपरेट क्लास उसका रहेगा पार्लियामेंट्री कमेटी का, क्योंकि उसमें काफी टाइम लगेगा। ठीक है, तो इसके बाद आपका आता है article 120, जिसमें कहा गया है संसद में प्रयोग की जाने वाली भाषा। मतलब संसद में लोग बैठते हैं, जो सांसद होते हैं वो तो भाषा का प्रयोग करेंगे ही। तो अब इसमें बताया गया कि वो कौन कौन से भाषा को यूज करेंगे, ऐसा नहीं कि कुछ भी बोल दिए, कोई भी भाषा उठा के बोल दिए। तो इसमें कहा गया किसके बारे में, हिंदी और अंग्रेजी, वो दो तरह के भाषा बोलते हैं। किस कौन कौन सा, हिंदी और अंग्रेजी। लेकिन उसमें कोई ऐसे भी सांसद हो सकते हैं जो इनको दोनों भाषा नहीं आता, मतलब बहुत ऐसे लोग होते भी जिनको ना हिंदी आता है ना इंग्लिश आता है। तो उस केस में वो क्या करेंगे, तो उस केस में वो सभापति या अध्यक्ष, राज्यसभा के केस में सभापति, लोकसभा के केस में अध्यक्ष, उनसे वो परमिशन लेके कोई और दूसरा भाषा वो बोल सकते हैं, वही इसमें कहा गया है। ठीक है, अगर उनको दूसरा भाषा कोई बोलना है, उनको हिंदी इंग्लिश बोलने नहीं आ रहा है, कठिनाई हो रही है बोलने में, तो वो सभापति या फिर अध्यक्ष से परमिशन लेके वो कोई दूसरा भाषा बोले या फिर रीजनल भाषा जो अपना क्षेत्रीय भाषा है वो बोल सकते हैं। क्लियर है पॉइंट।
तो ये है article 120। अगला है article 121। ये क्या कहता है? संसद में जजों के चर्चा पर प्रतिबंध, ठीक है, जिसमें ये कहा गया है कि संसद में जजों के व्यवहार, आचरण, कार्य प्रणाली संबंधित चर्चा नहीं हो सकता है। मतलब जो संसद में जज, जज करने का क्या मतलब है? सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के जज, न्यायाधीश, तो उन पर चर्चा नहीं किया जा सकता है। मतलब जो उनका जो व्यवहार है, अगर मान लीजिए कि वो सही व्यवहार उनका नहीं है, सही से काम नहीं कर रहे हैं, उनका वर्किंग सिस्टम सही नहीं है, तो उस पर संसद में कोई जिक्र नहीं हो सकता है, कोई उनसे रिलेटेड संबंधित चर्चा नहीं हो सकता है, ठीक है। लेकिन उस पर महाभियोग लाया जा सकता है। लेकिन अगर देख रहे हैं कि कंडीशन कुछ ज्यादा ही खराब है इनका, जैसे मान लीजिए कि चीफ जस्टिस, उनका कंडीशन बहुत ज्यादा खराब है, वो सही से काम ही नहीं कर रहे, कोई ध्यान ही नहीं है काम पे, तो उस केस के ऊपर महाभियोग यानी इंपीचमेंट लाया जा सकता है। लेकिन आपको मैंने बताया भी था कि जो इंपीचमेंट शब्द है वो स्पेशली प्रेसिडेंट के लिए यूज किया जाता है। मतलब हम महाभियोग टर्म यहाँ पर इसलिए लिखते हैं क्योंकि वो हटाने की बात हो रही है उनको उनके पोस्ट से, इसीलिए हम लोग महाभियोग टर्म का यूज करते हैं। लेकिन ये बना है प्रेसिडेंट के लिए, ना कि कोई चीफ जस्टिस या फिर कोई अन्य जजेस के लिए, ना ही किसी और पोस्ट के लिए, ये सिर्फ प्रेसिडेंट के लिए बना है। तो खैर 121 ये कहता है कि चर्चा तो नहीं होगा, लेकिन उन पर महाभियोग लाया जा सकता है, महाभियोग के थ्रू वो हटाए जा सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गई बात article 121 की। तो आप इसको नोट डाउन या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर एक आर्टिकल और है एक सौ, 122, उस पे आते हैं। अगला बात करते हैं article 122 का, यानी अनुच्छेद 122। ये क्या कहता है? ये कहता है कि न्यायालय द्वारा संसद की कार्यवाही की जांच नहीं की जा सकती। मतलब संसद में जो कार्यवाही हो रही है उसका जांच जो है सो वो कोर्ट नहीं कर सकता है, ठीक है। मतलब कोई भी कार्यवाही हो रही है किसी भी तरह की, तो उसका जांच करने का अधिकार कोर्ट के पास नहीं है, ठीक है। लेकिन उसमें एक कंडीशन भी है, विधेयक संवैधानिक है या नहीं, इसकी जांच न्यायालय द्वारा की जा सकती है। मतलब कोर्ट ये जांच कर सकता है, न्यायालय ये जांच कर सकता है कि वो जो विधेयक पारित हो रहा है वो संवैधानिक है या नहीं। मतलब ऐसा नहीं कि कोई फर्जी बिल पास हो रहा है और वो पारित हो गया है, तो उस केस में क्या है कि न्यायालय जांच उसकी कर सकती है कि वो संवैधानिक है या नहीं, इट इज कॉन्स्टिट्यूशनल और नॉट। ये बात किसमें कही गई है? ये कही गई है article 122 में। क्लियर है 122? तो 122 तक तो हमारा हो गया है, और article 123 जो है वो रिलेट किससे करता है? ऑर्डिनेंस से, ऑर्डिनेंस पावर ऑफ प्रेसिडेंट, अध्यादेश शक्ति से, जो कि मैंने आपको पढ़ा रखा है वीटो पावर और ऑर्डिनेंस वाले लेक्चर में, ठीक है।
तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि आपको आज का क्लास ये कैसा लगा है। तो फिर मिलते हैं कल नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you, take care.